हेलो गाइज एंड वेलकम तो माई चैनल एंड इस वीडियो में हम करेंगे अन्बॉक्सिंग इस ट्राइपॉड की जो है मेरे हाथ में यहाँ और यह एक बिल्कुल ही बजट ट्राइपॉड है तो आगे बढ़ने से पहले हम जल्दी से इंट्रो को लोड कर लेते हैं सो हां आगे बढ़ने से पहले वीडियो में आपको जल्दी से इसके बॉक्स का एक सिंपल और क्विक ओवर्व्यू करवा दूँ तो आप यहां देख सकते हैं इसका मॉडल यहां लिखा हुआ है ट्राइपॉड 3110 मेड इन चाइना सो चाइना में यह बना है और यहां इसके क 15 डायमेंशन्स दे रखे हैं कि इसके हैट क्या है यहां 102 सेंटीमेटर जब इसको इस तरह से कुछ खोलते हैं और जब यह पूरा पैक होता है तो इसकी 35 सेंटीमेटर और इसके दिनो लेकस स्प्रेड करने पे 34.5 सेंटीमेटर अप्रोक्सिमेटली इसकी है देखने को मिल जाता है दोस्तों ये ट्राइपोर्ट स्पेशली में रिकमेंड करूंगा बिगनर्स के लिए जो नए नए यूट्यूब पे आये हैं तो उनके लिए काफी ही फाइदे मन्थ हो सकता है और एक बार माफी चाहूंगा आपके लिए इसकी थोड़ी खराब सी पैकेजिंग के ल यहां इसमें एक गलॉट का बैग मिल जाता है जिसमें शायद हमें सबसे पहले देखने को यहां मिलता है यह मोबाइल होल्डर जिस वजे से मैंने यह मेंनली इसको मंगाया है तो जिनके पास जिसे कैमरा नहीं होता जो बिगनर्स हैं इंट्रेस्ट हैं उनको लगिए तो इससे लाइक जरूर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा मेरे चैनल को इस से बहुत मदद मिलती है तो इसमें आप एजिली अपना फोन अटेच कर सकते हैं मैं जल्दी से इसमें अपना अटेच करके दिखा दूँ तो दोस्तों यहां लेके आ बटन पर प्रेशर ना पड़े ओफुली तो ऐसे यह अटैच हो जाता है और बिल्कुल भी इससे निकलने का कोई चांस नहीं है बहुत ही अच्छी तरह से अटैच हो जाता है तो चलिए जल्दी से मैं इसको अभी साइड में निकाल के रख लेता हूं और फोन को भी साइड में रख लेता हूं अब जल्दी से देखते हैं हमारे में यूनिट यानि हमारे ट्राइपॉड को तो दोस्तों यहां हमें अपना ट्राइपॉड देखने को मिल जाता है कुछ इस तरह तो यहां दोस्तों हमारा tripod निकल के आता है सिधा box में से हमारे सामने जिसका look काफी अच्छा है यहां पूरा wrap करके इसको दिया हुआ है अच्छे तरह के से and यहां एक water level indicator if you can see जिससे इसको straight रखने में काम आयेगा हमें जो और यह इसके हर तरह से lock है यह जो lock है यह इस वाले के लिए है इसका forward and backward dimension adjust करने के लिए आप इसको यहां करके tight भी कर सकते हैं यह hopefully इसको attach करने के लिए है तो मैं जल्दी से इसको इसमें attach करके आपको दिखा देता हूँ तो यहां इसमें यह attach होके tight हो जाता है और यह जो lever है यहां दे रखा है इससे आप इसको straight कर सकते हैं इसको डिला करके उससे पहले शायद आपको इस वाले lever को घुमा के इसको थोड़ा adjust करना पड़ेगा ताकि यह इसससे टकराए ना तो इसके बाद यह सीधा straight हो जाता है एंड यहां से फिर से आप इसका lever tight कर सकते हैं और यह कुछ इस तरह से दिखता है सामने से और मैं इसको जड़ा नीचे कर दूँ और यह lever तो जैसा मैंने आपको बता ही दिया आप चाहें तो इसको हर तरीके से adjust कर सकते हैं तो दोस्तों यह जो lever है यहां यह इससे हम इसको यहां से extend कर सकते हैं यहां से तो extend हम इसे कर ही सकते हैं यह तीनो 3 levels पे extend हो जाते हैं यहां से यहां से और यह last वाला small level तो इससे मैं अभी बंद कर देता हूं तो जल्दी से मैं इसको खोल के दिखा देता हूं आपको तो जिहां दोस्तों कुछ ऐसा हमें मिलता है देखने को यह tripod इस शांदार से look के साथ आप चाहें तो इसमें अपना phone भी attach कर सकते हैं एंड चल्दी से एक quick look मैं इसमें अपना phone लगा के दिखा देता हूं आपको तो दोस्तों यहां phone मैंने अपना लगा दिया है इसमें इस तरह से और आप देख पा रहे हैं तो बहुत ही easily इसको हम कहीं भी rotate कर सकते हैं और बिल्कुल भी phone के निकल के गिरने का खत्रा जो नहीं है इसमें तो जब इसको हम एक level पे extend करते हैं तो कुछ ऐसा लगता है जो height इसकी है यह more than enough है आप इसको यहां से गुमा के कुछ भी नीचे side में record कर सकते हैं तो यह है इसका एक level इसमें ऐसे दो levels और हैं तो काफी लंबी height देखने को मिल जाती है आपको इस tripod में overall तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि कैसा था यह product तो दोस्तों यह हमारा overall product thanks for watching my video, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया और आपको ऐसे ही tech videos और unboxing देखना पसंद है तो मेरे चैनल को subscribe जरूर करिएगा और अगर वीडियो आपको कुछ भी informative लगा पूरे वीडियो में तो मेरे वीडियो को like जरूर कर दीजिएगा and till next video stay tuned